हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं? उम्मीद करते हैं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। जैसा कि 30 सितंबर को एग्ज़ाम होने वाला है 67वीं Bpsc का, ठीक है। और इस आ, सभी छात्रों का जो है कि एडमिट कार्ड भी जारी कर दिया गया है। सभी लोग अपने अपने जो है कि निर्धारित सेंटर भी देख चुके होंगे। चलिए हम लोग इस वीडियो में रिवीजन करने वाले हैं जनगणना 2011 Based Question. जी हाँ दोस्तों, यह एक वीडियो में आपका सारा जनगणना Based Question जितने भी बन सकते हैं महत्वपूर्ण क्वेश्चन सारा क्लियर हो जाने वाला है। और बता दें कि यहाँ से एक से दो क्वेश्चन हमेशा रहता है pt Exam में, इसलिए इस वीडियो को देखना ना भूलें, शेयर करना ना भूलें, लाइक करना ना भूलें और आगे किस टॉपिक पे वीडियो चाहिए ये भी बताइए कमेंट बॉक्स में, मैं उस वीडियो पे सॉरी उस टॉपिक पे वीडियो बनाकर डाल दूँगा, ठीक है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और एक एक क्वेश्चन, एक एक करके क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। लगभग इसमें हम लोग जो है 50 से 60 क्वेश्चन सॉल्व करने वाले हैं और आप भी इस सारे प्रश्नों का जवाब देना ज़रूर दीजिएगा और अंत में ज़रूर बताइए कि आपके कितने प्रश्न सही हुए हैं। तो चलिए देखते हैं इस सेशन को। तो देखिए पहला प्रश्न है, जनसंख्या की प्राकृतिक वृद्धि का अंतर क्या होता है? तो ये आप सभी समझते हैं कि जन्म दर और मृत्यु दर, ठीक है ना, जो जन्म हो रहा है उसमें से मृत्यु दर को माइनस कर देते हैं तो वहाँ से जनसंख्या का जो वृद्धि है उसका पता लग जाता है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए, जन्म दर और मृत्यु दर, ठीक है। चलिए दूसरे प्रश्न की ओर चलते हैं। जनगणना का महत्व सर्वप्रथम ईस्वी पूर्व भारत में किसके शासनकाल में समझा गया था? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। देखिए यह सम्राट चंद्रगुप्त मौर्य के समय में यह समझा गया था, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। औपनिवेशिक अंग्रेजी, औपनिवेशिक अंग्रेजी सरकार 1861 में जनगणना कार्य क्यों करवाना चाहती थी? चलिए बताइए। देखिए क्यों करवाना चाहती थी? ये करवाना चाहती थी कि भारतीय समाज में पहले से विद्यमान विभाजनों को जीवित रखना चाहती थी, ठीक है। तो ये विभाजनों को देखिए क्या होता है कि जनगणना करने के बाद यहाँ से पता लगा लेते कि किस धर्म के कितने लोग हैं, किस धर्म के, किस समुदाय के कितने लोग हैं, और वहाँ से ये लोग जो है कि धर्म के आधार पे, जाति के आधार पे फूट डालने का काम करती, इसके लिए यह काम करवाना चाहती थी। तो option A is the right answer हो जाएगा। बिहार में पहला जनगणना कार्य कब हुआ था? ये बिहार के एग्जाम से बहुत ही बिहार के एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही महत्वपूर्ण है, ठीक है। यह वीडियो जो है कि आपके बिहार के अपकमिंग एग्जाम्स जितने भी होने वाले हैं सभी के लिए महत्वपूर्ण होगा, इसलिए इस सारे इस वीडियो को लगभग 2 से 3 बार जरूर देख लीजिएगा, सारा प्रश्न आपका क्लियर हो जाएगा। तो 4 का जो होगा सही उत्तर होगा 1872 और 73 में पहला जनगणना कार्य हुआ था। चलिए बिहार में क्रमबद्ध जनगणना की शुरुआत कब हुई यह बताना है।
तो यह जो हुई थी, यह हुई थी अट्ठारह सौ इक्यासी में, ठीक है। सबसे पहले जो जनगणना है 1872 में शुरू हुआ था, ठीक है। लेकिन अगर पूछे कि लगातार जनगणना कब से शुरू हुआ, ठीक है ना, तो यह अठारह सौ इक्यासी से हुआ था। तो और बिहार में भी क्रमबद्ध जनगणना की शुरुआत अठारह सौ इक्यासी से हुई, तो फाइव का बी सही उत्तर हो जाएगा। किस वर्ष की जनगणना बिहार की स्वतंत्र स्वतंत्र अस्तित्व प्रांत के आधार पर की गई थी? स्वतंत्र अस्तित्व प्रांत के आधार पर की गई थी, तो यह था 1941 का जनगणना स्वतंत्र अस्तित्व प्रांत के आधार पर किया गया था। तो सिक्स का डी सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखते हैं, किस समाजशास्त्री ने जनांकीय जनांकीय सम, संक्रमण सिद्धांत का प्रतिपादन किया था? सेवन का बताइए। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा डब्ल्यू एम थॉम्सन ने किया था, ठीक है। सेवन का सही उत्तर बी हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। जनसंख्या वितरण को प्रभावित करने वाले क्या, कारक क्या है बताइए। एट का सही उत्तर बताइए। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा कृषि योग्य भूमि, सभ्यता की अवस्था, स्थानों की सुलभता। तो ये उपयुक्त सभी हो जाएगा। इसका सही उत्तर हो जाएगा एट का डी, उपयुक्त सभी। चलिए आगे देखते हैं। जनसंख्या वृद्धि की समस्या है, जनसंख्या वृद्धि की समस्या है, ठीक है। जनसंख्या जो वृद्धि हो रहा है उसका क्या समस्या है बताइए। बेरोजगारी होगा या निम्न जीवन स्तर या कृषि संसाधनों की कमी या उपयुक्त सभी। तो देखिए नाइन का जो सही उत्तर हो जाएगा डी हो जाएगा, उपयुक्त सभी। जनसंख्या वृद्धि की जो समस्या है, जो वृद्धि हो रही है, या बेरोजगारी, निम्न जीवन, निम्न जीवन स्तर और कृषि संसाधनों की कमी। जनसंख्या की वृद्धि होने का जो है यह क्या है कि लॉस है। चलिए आगे देखते हैं। किस वर्ष की जनगणना कार्य जनगणना जननांकीय संक्रमण सिद्धांत के आधार पर हुई थी? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा उन्नीस सौ इक्यावन, ठीक है। टेन का सी सही उत्तर हो जाएगा। चलिए आगे देखते हैं। स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद जनगणना कार्य किस अधिनियम के प्रावधानों के अनुरूप किया जाने लगा बताइए। तो इलेवन का सही उत्तर हो जाएगा जनगणना अधिनियम 1948 के प्रारूप अनुरूप करने किया जाने लगा। चलिए, नई जनसंख्या नीति की घोषणा कब की गई थी बताना है। नई जनसंख्या नीति की घोषणा कब की गई थी? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा 15 फरवरी 2000 को, यानी कि बी सही उत्तर हो जाएगा। चलिए आगे देखते हैं। 2011 की जनगणना का क्रम क्या था? जो 2011 में जनगणना हुआ था वह कैमी जन जनगणना था, मतलब उसका क्रम कितना था यह बताना है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा पंद्रहवां जनगणना था, ठीक है। और अब जो होने वाला होगा जनगणना, जो एक दो हज़ार इक्कीस में होने वाला था लेकिन नहीं हुआ कोरोना का लेकर, जब होगा वो सोलहवां होगा।
चलिए, जनगणना 2011 के अंतिम आंकड़ों के अनुसार बिहार की कुल जनसंख्या, देखिए पूरे एग्जैक्ट फिगर भी याद रखिएगा क्योंकि यहाँ से सीधे क्वेश्चन कर दिया जाता है, तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बिहार की कुल जनसंख्या कितनी है यह बताना है, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा दस करोड़ चालीस लाख निन्यानवे हज़ार चार सौ बावन, ठीक है, one zero four zero double nine four five two. ऐसे याद रखिएगा जैसे आपका फ़ोन नंबर याद रहता है वैसे याद रखिएगा, हो जाएगा one zero four zero double nine four five two, तो दस करोड़ चालीस लाख निन्यानवे हज़ार चार सौ बावन, तो बी सही उत्तर हो जाएगा। चलिए आगे देखते हैं, बिहार की जनसंख्या देश की कुल जनसंख्या की कितना प्रतिशत है? तो बहुत ही आसान क्वेश्चन है, सी इसका सही उत्तर हो जाएगा एट पॉइंट सिक्स परसेंट, ठीक है। देश के कुल जनसंख्या का बिहार का जो जनसंख्या है आठ दशमलव छः जीरो प्रतिशत है। चलिए सी सही उत्तर हो जाएगा। सोलह नंबर देखते हैं, जनसंख्या के आधार पर बिहार का स्थान देश में क्या है? जनसंख्या के आधार पर तो बहुत अच्छा आसान है, यह तीसरा स्थान है। पहले स्थान पे कौन सा है? तो पहले स्थान पे उत्तर प्रदेश है, यानी सबसे अधिक जनसंख्या उत्तर प्रदेश का है, फिर महाराष्ट्र का है और फिर बिहार का है। तो बिहार जनसंख्या के आधार पर तीसरे स्थान पर आता है, तो सोलह का सही उत्तर सी हो जाएगा। बिहार की जनसंख्या का दशकीय वृद्धि दर 2001 और 11 के बीच कितना प्रतिशत रहा है बताइए? दशकीय वृद्धि दर बता दें बिहार में जो दशकीय वृद्धि सबसे अधिक हुआ है तो वह मधेपुरा का हुआ है और इसका सही उत्तर हो जाएगा, यह हो जाएगा पच्चीस दशमलव चार प्रतिशत। B is the right answer हो जाएगा, ठीक है, पच्चीस दशमलव चार प्रतिशत। जनसंख्या वृद्धि दर में बिहार का स्थान देश में क्या है? जनसंख्या वृद्धि दर में बिहार का स्थान देश में कितना है यह बताना है। तो इसका सही उत्तर होगा छठा राज्य है, छठा राज्य है, ठीक है, जनसंख्या वृद्धि दर में, यानी इससे पहले भी छः और राज्य हैं जिनका जनसंख्या वृद्धि दर बहुत ज़्यादा है, मतलब इनसे ज़्यादा है। आगे देखते हैं, जनगणना 2011 के अनुसार बिहार की साक्षरता दर का प्रतिशत क्या है? बिहार के साक्षरता दर का प्रतिशत क्या है यह बताना है। तो बता दें कि इकसठ दशमलव आठ प्रतिशत है, सी सही उत्तर हो जाएगा। देखिए इस वीडियो को दो से तीन बार जरूर देखिएगा, ठीक है ना। यहाँ से एक से दो क्वेश्चन अवश्य रहता है और एक से दो क्वेश्चन आपका पक्का हो जाएगा दस से पंद्रह, दस से पंद्रह मिनट के वीडियो में। बिहार में पुरुष साक्षरता दर का प्रतिशत क्या है? हाँ, और यहाँ बात आता है कि सबसे अधिक पुरुष, पुरुष साक्षरता, महिला साक्षरता कहाँ है? तो यह बिहार के रोहतास जिला में है, ठीक है। रो, रोहतास मतलब रोहतास जो है कि क्या है, मुख्यालय है सासाराम का। तो पुरुष साक्षरता दर क्या है यह बताना है। ट्वेंटी का सही उत्तर हो जाएगा सेवेंटी वन पॉइंट टू प्रतिशत, यानी इकहत्तर दशमलव दो प्रतिशत, बी सही उत्तर हो जाएगा। चलिए आगे देखते हैं, बिहार की महिलाओं में साक्षरता दर का प्रतिशत। अब महिलाओं का साक्षरता दर पूछा गया है तो यह हो जाएगा चौवन दशमलव पाँच प्रतिशत, इक्कीस का ए सही उत्तर हो जाएगा। चलिए आगे देखते हैं, साक्षरता दर के संदर्भ में बिहार का स्थान देश में क्या है? साक्षरता दर के संदर्भ में देखिए ऐसे भी पूछा जाता है कि नीचे से कितना है, तो ये सबसे नीचे है, ठीक है। साक्षरता साक्षरता दर में सबसे पीछे है, तो यह पूछा जा रहा है बिहार का स्थान देश में कितना है, यानी कि यहाँ पे राज्य और यूटी दोनों मिलाकर उस दोनों में कितना है यह पूछा जा रहा है। तो बताइए सही उत्तर क्या हो जाएगा? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा पैंतीसवां स्थान है प्राप्त, ठीक है। बिहार की कुल जनसंख्या में अनुसूचित जाति जनसंख्या का प्रतिशत क्या है? यानी अनुसूचित जाति यानी एससी का जनसंख्या का प्रतिशत पूछ रहा है। ट्वेंटी थ्री का सही उत्तर हो जाएगा पंद्रह दशमलव नौ प्रतिशत, D is the right answer हो जाएगा। चलिए आगे देखते हैं, अनुसूचित जाति की जनसंख्या के संदर्भ में बिहार का स्थान देश में कितना है? अब देश में पूछा जा रहा है एससी की जनसंख्या के संदर्भ में बिहार का जो है स्थान देश में कितना है, बताइए। चौबीस का सही उत्तर हो जाएगा तीसरा स्थान रखता है। चलिए आगे देखते हैं, बिहार में अनुसूचित जाति की कुल जनसंख्या क्या है? एससी का कुल जनसंख्या क्या है बिहार में बताना है, तो ये हो जाएगा सोलह करोड़ छप्पन लाख सात हज़ार तीन सौ पच्चीस, सोलह करोड़ छप्पन लाख सात हज़ार तीन सौ पच्चीस, ठीक है, तो ये सही उत्तर हो जाएगा। चलिए आगे देखते हैं, बिहार की कुल जनसंख्या में अनुसूचित जनजाति जनसंख्या का प्रतिशत पूछ रहा है। अब यहाँ एसटी की बात कर रहा है, तो एसटी का जो है जनसंख्या प्रतिशत कितना है बिहार में, तो यह है 1.3 प्रतिशत, C is the right answer. चलिए आगे देखते हैं, बिहार की कुल जनसंख्या का कितना प्रतिशत जनसंख्या ग्रामीण क्षेत्रों में निवास करती है? तो बहुत ही आसान है, बताइए अठासी दशमलव सात प्रतिशत, तो सत्ताईस का सी सही उत्तर हो जाएगा। अठासी दशमलव सात प्रतिशत गाँव में निवेश निवास करती है और बाकी जो है आ, बाकी जो है ग्यारह दशमलव तीन प्रतिशत नगर में निवास करती है। आगे देखिए वह आ जाए आ गया क्वेश्चन, बिहार की कुल जनसंख्या का कितना प्रतिशत जनसंख्या नगरों में निवास करती है? तो ग्यारह दशमलव तीन प्रतिशत, अट्ठाईस का ए सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखते हैं, प्रश्न देख लीजिए, ऑप्शन ऊपर में है, नगरीय जनसंख्या के संदर्भ में बिहार का स्थान देश में क्या है? मतलब नगर में बसने वाले जनसंख्या के संदर्भ में बिहार का स्थान देश में कितना है, तो यह बताना है। देखते हैं, ऑप्शन है चार ऑप्शन दिए गए हैं, ग्यारहवां, बारहवां, तेरहवां, चौदहवां। बताइए नगर में बसने वाले जनसंख्या के संदर्भ में बिहार का स्थान देश में कितना है, बताइए। तो ट्वेंटी नाइन का, ट्वेंटी नाइन का सही उत्तर हो जाएगा क्या, बारहवां स्थान है, ठीक है, बारहवां स्थान है। चलिए बिहार का प्रति वर्ग किलोमीटर जनघनत्व क्या है? तो बहुत आसान है, ग्यारह सौ छः वर्ग किलोमीटर है, वर्ग किलोमीटर है, ठीक है, तो तीस का सही उत्तर हो जाएगा सी। चलिए आगे देखते हैं, जनगणना दो हज़ार ग्यारह के अनुसार बिहार में जनघनत्व में कितनी वृद्धि हुई है, या वृद्धि पूछा जा रहा है, कितना हुआ है वृद्धि, तो बताइए। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा 225 वृद्धि हुआ है, ठीक है।
ग्रामीण जनघनत्व बिहार में कितना है, यानी गांव में रहने वाले आ, का घनत्व कितना है यह बताइए। थर्टी टू का सही उत्तर हो जाएगा एक हज़ार छः है। ग्रामीण जनघनत्व बिहार में क्या है, एक हज़ार छः है। आगे देखिए, नगरीय जनघनत्व बिहार में क्या है, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा पाँच हज़ार संतावन, ठीक है, पाँच हज़ार संतावन। आगे देखिए, बिहार में नगरीकरण का प्रतिशत क्या है, देखिए अब तो बदल गया है, जो 2021 में जो बिहार सर्वेक्षण बिहार सर्वेक्षण जो जारी किया गया उसमें पंद्रह दशमलव तीन प्रतिशत प्रतिशत कर दिया गया है। ये पुराना वाला डाटा के अनुसार जो है इसका सही उत्तर हो जाएगा सी, ठीक है, इसमें। लेकिन अब जो है यहाँ पे अगर टिक करना हो नगरीकरण का प्रतिशत तो पंद्रह दशमलव तीन प्रतिशत करेंगे, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, बिहार का लिंगानुपात क्या है, अर्थात हज़ार पुरुषों में महिलाओं की जनसंख्या कितनी है, संख्या हज़ार पुरुषों पे महिलाओं की संख्या कितनी है, तो यह डी सही उत्तर हो जाएगा नौ सौ अट्ठारह, ठीक है। चलिए पैंतीस का डी सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखते हैं हम लोग थर्टी सिक्स, बिहार में ग्रामीण लिंगानुपात क्या है यह पूछा जा रहा है। थर्टी सिक्स का बताइए तो नौ सौ इक्कीस है। ग्रामीण लिंगानुपात पूछा जाए तो नौ सौ इक्कीस है। वही नगरीय लिंगानुपात पूछ दिया जाए तो क्या हो जाएगा थर्टी सेवन का, तो ये अठा आठ सौ पंचानवे हो जाएगा, ठीक है। थर्टी सेवन का ए सही उत्तर हो जाएगा। चलिए आगे देखते हैं, बिहार में लिंगानुपात में वृद्धि कितना हुआ है, लिंगानुपात में वृद्धि कितना हुआ है बताइए, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा एक वृद्धि हुआ है, ठीक है, एक वृद्धि हुआ है, अर्थ इसका ए सही उत्तर हो जाएगा। लिंगानुपात में बताइए, लिंगानुपात में दस के परिवर्तन ग्रामीण क्षेत्रों में क्या हुआ है, ग्रामीण क्षेत्रों में पूछा जा रहा है। थर्टी नाइन का सही उत्तर हो जाएगा C, option C is the right answer, पाँच परिवर्तन हुआ है, ठीक है। चलिए लिंगानुपात में दस के परिवर्तन, दस के परिवर्तन नगरीय क्षेत्रों में क्या रहा बताइए, तो चालीस का डी सही उत्तर हो जाएगा अट्ठाईस, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं फोर्टी वन नंबर प्रश्न, अनुसूचित जाति में दस की वृद्धि दर कितना रहा बताइए, एससी जाति में दस की वृद्धि दर कितना रहा बताइए, फोर्टी वन का सही उत्तर हो जाएगा सी ट्वेंटी सेवन रहा, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, एक लाख या अधिक जनसंख्या वाले शहरों की संख्या बिहार में क्या है बताइए, एक लाख या उससे अधिक जनसंख्या वाले शहरों की संख्या बिहार में कितनी है, तो फोर्टी टू का सही उत्तर हो जाएगा ट्वेंटी सिक्स है, ठीक है, B is the right answer हो जाएगा। चलिए आगे देखते हैं, स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद किस अंतराल में बिहार की जनसंख्या में तीव्र गति से वृद्धि हुई थी, बहुत ही बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, very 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 important question है। फोर्टी थ्री बताइए, तो फोर्टी थ्री का सही उत्तर हो जाएगा सी, उन्नीस सौ इक्यावन से उन्नीस सौ इक्यानवे के बीच में जो है काफ़ी तीव्र गति से जनसंख्या वृद्धि हुई थी बिहार में, ठीक है, nineteen fifty one to nineteen ninety one. चलिए आगे देखते हैं, बिहार का सर्वाधिक जनसंख्या वाला नगर कौन सा है बताइए, तो बहुत ही आसान है, पटना है, ठीक है, और न्यूनतम पूछा जाए तो शेखपुरा है, ठीक है। चलिए अच्छा सॉरी, यहाँ पे पूछा गया है बिहार का सर्वाधिक जनसंख्या वाला नगर, ठीक है, नगर पूछा जा रहा है, ठीक है, जिला नहीं पूछा जा रहा है। तो 44 का जो सही उत्तर हो जाएगा गया हो जाएगा। और न्यूनतम में पूछा जाए, ठीक है ना, तो न्यूनतम में आप चले जाइएगा समस्तीपुर में, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, बिहार का कौन सा जिला सर्वाधिक साक्षर है बताइए। तो सर्वाधिक साक्षर वाला जिला रोहतास है, ठीक है, 45 का बी सही उत्तर है, ठीक है। रोहतास जिला का साक्षरता दर बताइए क्या है, 46 का, तो 73.4% है, डी सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखते हैं, बिहार का न्यूनतम जनसंख्या वाला जिला कौन है? न्यूनतम जनसंख्या वाला जिला, तो ये शेखपुरा है, ठीक है, 47 का ए सही उत्तर हो जाएगा। चलिए आगे देखते हैं, बिहार का न्यूनतम साक्षर वाला जिला क्या कौन सा है? तो यह पूर्णिया है, बी सही उत्तर हो जाएगा 48 का। चलिए आगे देखते हैं, बिहार का सर्वाधिक जनघनत्व वाला जिला कौन है? बिहार का सर्वाधिक जनघनत्व वाला जिला कौन है बताइए। तो ये 49 का जो सही उत्तर हो जाएगा वह क्या हो जाएगा बताइए। तो ये हो जाएगा शिवहर। बिहार का सर्वाधिक जनघनत्व जो है इसका है कितना है, 1880 है, कितना है 1880 है। और इसके बाद पटना है 1823 के साथ, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं प्रश्न, बिहार का न्यूनतम जनघनत्व वाला जिला कौन सा है? तो यह कैमूर है, डी सही उत्तर हो जाएगा, 50 का डी सही उत्तर हो जाएगा कैमूर, ठीक है। बिहार का सर्वाधिक लिंगानुपात वाला जिला कौन है? तो सर्वाधिक लिंगानुपात पूछे तो 1000 पुरुषों पर 1021 महिला है, कहाँ का? गोपालगंज में, ठीक है। इसके बाद सिवान का आता है 988, ठीक है, और इसके बाद सारण आता है। चलिए आगे चलते हैं, बिहार का न्यूनतम लिंगानुपात जिला कौन है? तो मुंगेर है 876 के साथ, 876। चलिए आगे चलते हैं, बिहार के किस जिले में सबसे अधिक अनुसूचित जाति की जनसंख्या है? एससी सबसे ज़्यादा कहाँ है बताइए। तो ये सबसे ज़्यादा है कहाँ है? गया में है। तिरपन का क्या हो जाएगा सही उत्तर? या तिरपन का गया हो जाएगा। चलिए आगे चलते हैं, बिहार के किस जिले में अनुसूचित जाति की जनसंख्या न्यूनतम है? न्यूनतम पूछा जा रहा है एससी जाति की जनसंख्या, तो बताइए चौवन का सही उत्तर हो जाएगा शिवहर में, ठीक है, ए सही उत्तर हो जाएगा। चलिए आगे चलते हैं, बिहार के किस जिले में सर्वाधिक नगरीकरण हुआ है बताइए। सर्वाधिक नगरीकरण कहाँ हुआ है? तो यह पटना में ही हुआ है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं, बिहार के किस जिले में सबसे कम नगरीकरण हुआ है? सबसे कम नगरीकरण तो यह हो जाएगा समस्तीपुर। चलिए आगे चलते हैं, आज का लास्ट प्रश्न है, पटना शहर में बिहार के कुल शहरी आबादी का कितना प्रतिशत हिस्सा निवास करती है? पटना शहर में बिहार के कुल शहरी आबादी का कितना प्रतिशत हिस्सा निवास करती है बताइए। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा B, forty three point four eight प्रतिशत। ध्यान से पढ़िए, पटना शहर में बिहार के कुल शहरी, बिहार के कुल शहरी आबादी का कितना प्रतिशत हिस्सा निवास करती है? तो तैंतालीस दशमलव चार आठ प्रतिशत।
ठीक है, यहाँ से आप इस वीडियो को दो से तीन बार ज़रूर देखिए, आपके एक से दो प्रश्न जो है एग्जाम में जो भी पूछे जाएंगे वह आराम से सॉल्व हो जाएगा। ठीक है, तो चलिए इस वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद।